नमस्कार दोस्तों, Layer3 Education में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज मैं आपके लिए फिर हिन्दी का mock test लेकर आया हूँ। आज मैं आपके लिए जो आपकी जेल प्रहरी के एग्ज़ाम हुई है उसमें आपके जो 20 नंबर के क्वेश्चन हैं उसके ऊपर आज एक चैप्टर है हिन्दी भाषा का विकास, जो आपकी सारी एग्ज़ाम में 2 से 3 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपकी MPTET हो, CTET हो या रीट हो या कौन सी भी एग्ज़ाम हो, उसके लिए आपको हिन्दी व्याकरण के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। चैप्टर है हिन्दी भाषा के विकास से। तो आज हम इसके 20 क्वेश्चन करेंगे। हिन्दी भाषा के विकास का पहला जो चैप्टर है उसके हम 20 क्वेश्चन करेंगे और आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि आपके कितने नंबर आए। तो शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। ये अपना पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, हिन्दी की उत्पत्ति अपभ्रंश से हुई, मागधी अपभ्रंश से हुई, शौरसेनी से हुई, अर्ध मागधी से हुई है या नागर अपभ्रंश से हुई है। तो आप सबको पता होगा कि हिन्दी की उत्पत्ति शौरसेनी भाषा से हुई है। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। हिन्दी की उत्पत्ति किससे हुई है? तो हिन्दी की उत्पत्ति शौरसेनी अपभ्रंश से हुई है। अगला क्वेश्चन ये बताएं, हिन्दी साहित्य में किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है? आप सबको याद होगा इसका। अज्ञेय को, भवानी प्रसाद मिश्र, रामेश्वर बहादुर सिंह या हरिवंश राय बच्चन। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा कि हिन्दी साहित्य में किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है? तो हिन्दी साहित्य में कवियों का कवि कहा जाता है हरिवंश राय बच्चन को। किसको? ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। हरिवंश राय बच्चन को हिन्दी भाषा में कवियों का कवि कहा जाता है। अगला क्वेश्चन बताएं। ये सारे बहुत ही आसान क्वेश्चन है और आपके 20 में से 18 नंबर तो कहीं नहीं गए। अगला क्वेश्चन बताएं, केंद्रीय अंग्रेजी एवं हिन्दी भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? बताएं, केंद्रीय अंग्रेजी और हिन्दी भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? नागपुर, दिल्ली, मैसूर या हैदराबाद? बताएं। तो आपने लगा दिया होगा, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा डी, हैदराबाद। केंद्रीय अंग्रेजी और हिन्दी भाषा संस्थान स्थित है हैदराबाद में। कहाँ पे स्थित है? Option number D. बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। ये बताएं, जायसी के पद्मावत की भाषा कौन सी है? जो जायसी है उनके जो पद्मावत है उसकी भाषा कौन सी है? हिन्दी है, संस्कृत है, ब्रज है या अवधी है? बताएं। तो जायसी के पद्मावत की भाषा है ऑप्शन नंबर डी, अवधी। कौन सी है? अवधी। अगला क्वेश्चन बताएं पांचवा, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ? पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान या आंध्र प्रदेश? बताएं, भाषा के आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था?
तो इसका सही आंसर है option number D, Andhra Pradesh. कौन सा? आंध्र प्रदेश। भाषाई आधार पर सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश राज्य का गठन हुआ था। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। ये बताएं, कबीर दास की भाषा कौन सी थी? खड़ी बोली, साधु ककड़ी, कन्नौजी या ब्रज? कबीर दास की भाषा कौन सी थी? तो कबीर दास की भाषा थी ऑप्शन नंबर बी, साधु ककड़ी। कौन सी थी? साधु ककड़ी। अगला क्वेश्चन बताएं, महात्मा गांधी ने हिंदी प्रचार प्रसार के लिए किस संस्था की स्थापना और कहाँ की थी? बताएं, महात्मा गांधी जी ने हिंदी जो प्रचार प्रसार के लिए किस संस्था की स्थापना की और कहाँ की थी? गुजरात की हिंदी विद्यापीठ, हिंदुस्तानी प्रचार सभा की, हिंदी साहित्य सम्मेलन की या राष्ट्रभाषा प्रचार समिति की? बताएं। तो हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी, राष्ट्रभाषा की और प्रचार समिति की। ऑप्शन नंबर महात्मा गांधी ने हिंदी प्रचार प्रसार के लिए किस संस्था की स्थापना की थी? तो वो की थी राष्ट्रभाषा की, और कहाँ की थी? प्रचार समिति। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन बताएं, पद्मावत की भाषा मैथिली, अवधी, भोजपुरी या बुंदेली? बताएं पद्मावत की भाषा क्या है? तो पद्मावत की भाषा है अवधी। क्या है? ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन बताएं, हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति हुई हिंद से, हिंदू से, सिंधु से या इनमें से कोई नहीं? तो देखो सिंधु से तो हुई नहीं होगी, तो हिंदी शब्द की उत्पत्ति आपने लगा दिया होगा किससे हुई है? सिंधु से नहीं हुई, हिंदू से भी, हिंद से या इनमें से कोई नहीं? बताएं कैसे हुई है? तो हिंदी शब्द की उत्पत्ति है, आपने लगाया होगा ऑप्शन नंबर सी, सिंधु से। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? हिंदी, संस्कृत, पाली या अपभ्रंश? तो सबसे प्राचीन भाषा है संस्कृत। हिंदी भारत की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? वो है संस्कृत। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, ग्यारहवां बताएं, देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि में हुआ? खरोष्ठी, ब्राह्मी, नाग लिपि और चौथा है हिब्रू। बताएं देवनागरी लिपि का विकास किस भाषा में हुआ? तो देवनागरी लिपि का हुआ था ब्राह्मी लिपि में। देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर है। ये बताएं, पंजाबी भाषा का जन्म हुआ पैशाची, शौरसेनी, अर्धमागधी या ब्राचड़? ये पुराने पेपर के ही क्वेश्चन है सारे। बताएं पंजाबी भाषा का जन्म हुआ तो पंजाबी भाषा का जन्म हुआ था पेशाची में, कहीं में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर है। भाषा का संबंध संविधान की किस अनुच्छेद में? दस, आठ, नौ या ग्यारह, बताएं। तो भाषा का संबंध है अनुच्छेद, बताएं कौन सा है? भाषा का संबंध का संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो आठवीं अनुसूची। कौन सी अनुसूची? भाषा का संबंध है आठवीं अनुसूची में। और इसमें शामिल भाषाओं की संख्या कितनी है? भारतीय संविधान की जो आठवीं अनुसूची में भाषा का संबंध है, इसमें शामिल भाषाओं की संख्या कितनी है? अगर ये पूछ लें कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या कितनी है, बताएं इसका सही आंसर। तो कितनी है? आपने लगा दिया होगा ऑप्शन नंबर बाईस। कितना? बाईस। और किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया, बताएं? वो है चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनपचास। अगला क्वेश्चन बताएं, संस्कृत भाषा का प्राचीनतम रूप कहाँ द्रष्टव्य होता है? ऋग्वेद में, उपनिवेश, रामायण, महाभारत, बताएं। ये तो आपने लगा दिया होगा इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ऋग्वेद में। संस्कृत भाषा का प्राचीनतम रूप कहाँ मिलता है? तो वो मिलता है ऋग्वेद में, ऑप्शन नंबर ए। पंद्रहवा क्वेश्चन बताएं, ये बताएं हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? भारोपी, द्रविड़, आस्ट्रिक, आस्ट्रिक या चीनी तिब्बत, बताएं। तो हिंदी भाषा द्रविड़ परिवार की भाषा है, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे असफ अली, बीजी खरे, यशवंत सिंह या जान मथाई, कौन थे बताएं? तो राजभाषा आयोग के प्रथम, प्रथम अध्यक्ष थे B G Khare, option number B हमारा सही आंसर होगा। राजस्थानी उपभाषा में कितनी बोलियां हैं? चार, पाँच, छः या सात, बताएं। राजस्थानी उपभाषा में कितनी बोलियां हैं? तो वो है चार। उन चारों के नाम आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने के कौन-कौन सी हैं। राजस्थानी उपभाषा में कितनी बोलियां हैं? चार। तो उन चारों के नाम आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है, खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है? मगधी, कोरवी, हिंदुस्तानी या बघेली, बताएं। तो खड़ी बोली का दूसरा नाम है कोरवी। क्या है? आपसे पूछ ले कि कोरवी का दूसरा नाम क्या है, तो खड़ी बोली, और खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है, तो कोरवी। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। उन्नीसवां बताएं, प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन नागपुर में कब आयोजित हुआ था? दस बारह जनवरी उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर तो सब में सेम है, दस जनवरी भी सब में सेम है, बारह जनवरी, पंद्रह, चौदह या अट्ठारह, बताएं।
तो वो हुआ था 15 जनवरी उन्नीस सौ पिचहत्तर। कब हुआ था? 15 जनवरी उन्नीस सौ पिचहत्तर। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन नागपुर में आयोजित हुआ था 15 जनवरी उन्नीस सौ पिचहत्तर। बीसवां क्वेश्चन बताएं, निम्नलिखित में से आयोगवाह किसे कहते हैं? संयुक्त व्यंजन को कहते हैं, विसर्ग को कहते हैं, घोष को कहते हैं या महाप्राण को कहते हैं? बताएं। तो आयोगवाह है अम और अह, ये दो आयोगवाह है। वो विसर्ग को क्या कहते हैं? आयोगवाह कहते हैं। अम और अह ये है विसर्ग को कहते हैं अपन आयोगवाह। आयोगवाह की संख्या कितनी है? दो। अम और अ। संयुक्त व्यंजन श, त्र, ज्ञ और श, चार संयुक्त व्यंजन होते हैं। अल्प प्राण महाप्राण का मैंने आपके पास वीडियो बना, ये बता दें। आज मैं आपको 25 क्वेश्चन करा देता हूँ। फ किस प्रकार के वर्ण हैं? दंतोष्ठ, मूर्धन्य, तालव्य या कंठ? बताएं फ किस प्रकार का वर्ण है? तो यह है ऑप्शन नंबर ए, दंतोष्ठ। फ किस वर्ण है? तो है ये आता है दंतोष्ठ में। ये बताएं अगला, ध्वनि किसकी लघुत्तम इकाई है? शब्द की, भाषा की, वाक्य की या अक्षर की? बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। ध्वनि किसकी इकाई है? तो ध्वनि शब्द की इकाई है। किसकी इकाई है? शब्द की इकाई है। के भाषा की इकाई, के वाक्य की इकाई, के अक्षर की इकाई। तो आपने लगा दिया होगा, मैंने आपको शब्द बताया, भाषा बताई, वाक्य बताया और अक्षर बताया। तो ध्वनि है अक्षर की इकाई। अगला क्वेश्चन बताए तेईसवां, निम्न में से कौन सा वर्ण नासिक से आता है? ञ, श, छ या छ? बताएं। तो अण्य यही आता है, ऑप्शन नंबर पहला अण, ये आता है नासिक से। अगला क्वेश्चन बताएं, तालव्य ध्वनि ट ठ ड ढ ण क ख ग घ च छ ज झ त थ द ध, बताएं तालव्य कौन सी हैं? तो च छ ज झ ण ये हैं च छ ज झ ण तालव्य। त थ द ध न ये दंत, क ख ग घ ण ये क्या है? कंठ। और अण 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 ये क्या है बताएं? ये है, इनसे कोई भी शब्द शुरू नहीं होता है। निम्न में से घोष वर्ण है थ, ख, च या ह, बताएं। तो घोष वर्ण और अघोष बताएं, इसका सही आंसर बताएं। इसका सही आंसर है ह। घोष वर्ण कौन सा है? ह।